मुझे पता है, बिल्कुल पता है, आप पिछले कुछ घंटों से थीकता से सोये नहीं है, आपके दिल की धड़कने पिछले 25-30 घंटे से बहुत तेज हैं, I mean, सेल सुरू हो चुका है, festive season है, flip card, Amazon में deal चल रहे हैं, कौन सा deal attain करना है, कहां से, किसके पास से card का offer, किस तरह से देना है, I mean, बहुत सरे चीज आपकी दिमाग में चल रहे हैं, continue, आप focus नहीं कर पा रहे हैं, किसी और काज में, जब तक ना आप एक सही order प्लेस कर देते हैं, तब तक, right, तो ये जो वीडियो है, मैं उनके लिए जो music lover हैं, जो चाहते हैं, घर के लिए एक music system, तो उनके ल मुझे जैसे प्यार देते आए हैं, और भी प्यार देते रहे हैं, और सब्सक्राइब कर लिजे चैनल को लाइक कर लिजे, share कीजिए वीडियो को, और मेरे साथ बने रहे हैं, और बहुत सारे डील में बताने वाला हूँ, और यहां पे उन सारे डील का link मैं, discussion में दे प्लीज वहां से purchase करेंगे तो आपको जो deal मिल रहे हैं आपको वही deal मिलेंगे बिल्कुल कुछ भी change नहीं होगा price में बस थोड़ा सा channel को help होगा जिससे मुझे भी अच्छा लगेगा और मैं भी और भी आपके लिए अब बहतर एक motivation के साथ आपके लिए और अच्छे अच्छ deals कुछ आ रहे हैं मगर थोड़ा सा मैं ओबेज से काफी नाखुस भी हूँ बहुत मतलब कुछ महीनों से देख रहा हूँ कि उनकी जो सारे product है उनकी price बहुत जादा बढ़ रहे हैं धीरे धीरे I mean पहले जैसा वो अभी उस price में नहीं आ रहे हैं बहुत ही कुछ चुनिंद के लिए यह है कि जो Amazon Great Indian Festival चल रहा है तो इस वक्त आपको अबेज के सारे model आपको discount में मिल जाएंगे और यह discount इस तरी का है कि आपको अबेज अपना price बढ़ा चुका है अभी जो discount मिलेगा उससे एक फाइदा होगा कि आपको बहुत सारे model जो है जिस price में launch हुआ था उस price म नहीं है मगर फिर भी मैं कहूंगा अगर खरीदना चाहते हैं तो अभी खरीद लीजे मैं आपको बहतर कुछ deals बता रहा हूं जहां पर आप खरीद सकते हैं पहली बात अगर आप अपना घर पे music system चाहते हैं मगर budget आपके पास बहुत जादा नहीं है आप बहुत सारे इध DT21 तो यह एक मात्र मॉडल मैं कहूंगा जो कि जिस प्राइस में launch हुआ था उसके बाद इसकी price काफी घड़ चुका है तो उस हिसाब से मैं कहूंगा यह बहुत ही value परमानी है तो always DT21 एक इसको audio feel कहा जाता है और CEO है always का उनकी काफी पसंदीदा एक यह product है तो यह जो है 35 जिसको कहा जाता है यह product आपको मिल अभी मिल रहा है 3,635 मतलब काफी कम price में यह जो launch हुआ था यह 4,290 पे साइद launch हुआ था और एक बहुत ही popular है आपको पता है ओबेज की MT600 काफी पुराना model है मगर काफी powerful है single tower speaker यह भी आपको मिल जाता है लग जाएगा 3,635 तो यह ज हमेशा एक दोस्टे के टकर में हमेशा खड़े हो जाते है आसपास की price में तो अभी तो फिलाल दोनों की price बिल्कुल भी सेम है तो दोनों में मैं एक ही चीज़ कहूंगा कि अगर आप single tower लेना चाते है तो MT600 आपके लिए अच्छा रहेगा काफी पंची बेस है काफी ज़ लोगा इस तरह का पंची बेस है तो यह अच्छी बात है अगर आप चाहते है नहीं यार single tower नहीं मुझे dual tower चाहिए तो इस price में मैं कहूंगा DT21 बहुत ही एक अच्छा choice है क्योंकि आपके dual tower आपको मिल जाते है जिससे क्या है कि आपकी जो room अगर थोड़ा सा बड़ा है तो वो cover कर जाएगा और proper तरीके से music spread होगा थोड़ी और आपको stereo effect मिलेगा आप अगर TV के साथ इस्तमाल करना चाहते है computer के साथ इस्तमाल करना चाहते है तो आपको दोनों तरफ से music आएगा वो बहतर आपको feel देगा बस DT21 की एक problem है यहापे आपको सिर्फ base control मिल जाता है यहापे आपको treble की कुछ कुछ control नहीं है बस base control है और base control जो है यह आप बिलकुल बहुत ज़ादा बढ़ा नहीं सकते एक certain limit तग यह पहुंच जाता है जहाँ पे आपको music के मज़ा बहुत अच्छा आने वाला है काफी अच्छा base है यह भी आपकी मतलब ground shaking base है यहापे आप vibration होगा अगर आसपास आपका bed रहेगा तो तो यहाँ पे काफी मतलब अच्छा है मगर overpower base आप कर नहीं सकते जहाँ पे आप MT600 पे आप बहुत ज्यादा base बढ़ा सकते हाला कि उस तरह का कोई music सुनता तो नहीं है जहाँ पे आपको vocal बिलकुल दब जाये safe base जो है थोड़ा से भी नीचे किसी का अगर budget है तो यहाँ पे भी एक है आप soundbase खरीद सकते हैं OBS का soundbase SB001 यह आपको सिर्फ 2718 रुपे में मिल जाएगा फिलहाल 2718 यह मतलब सारे जो price बढ़ चुके थे यह भी आपको 3000 के उपर बिक रहा था अभी फिलहाल फिर से कम price में इसकी पहले की price मे लगबग आ चुका है 2718 में आपको मिल जाएगा अब फिर से बापस आ जाते हैं 4000 के उपर से 5000 के अंदर का जो price range है तो अगर आपको 4.1 चैनल वाले sound system पसंद है home theater पसंद है तो आपको always 4.1 HT101 काफी popular काफी hit यह hit music system है यहापे आपको 4 मतलब speaker आपको और एक subwoofer मिल जाएगा तो यह बहुत अच्छा है यह आपको 4544 पे मिल जाएगा इसकी भी price बहुत बढ़ चुका था हाला कि बिक रहा था इसी तरह का price में पहले फिर से उसी price में आपको मिल जाएगा जो पहले वाला price था तो ठी सकते हैं तो इस 4000 से लेके 5000 के अंदर आप OMIWA मतलब OBS ST607 का इस्तमाल कर सकते हैं वो एक खरीच सकते हैं वो एक single tower speaker है मगर बहुत बढ़िया उसकी output है अभी वह आपको मिल जाएगा 4180 पे single tower speaker है ध्यान रखना पड़ेगा मगर काफी एक बहुत ही अच्छा sound produce करता है system काफ कि यहां पर एक नया खिलाड़ी आपको मिल जाएगा जो कि OBS ST144 जो कि 100W का model यहां पर एक different type का मतलब खास करके जो pure audio पसंद करते हैं जो जहां पर bass हो जहां पर proper travel हो vocals आपको बहतर मिले तो उनके लिए यह product है खास करके तो काफी एक अलग सा दिखता है ठीक है इसकी जो sub 5600 के आसपास और फिर इसकी price जो था वो बढ़के almost 6500 पहुंच चुका था और फिर से अभी यह 5980 पे आ चुका है तो अभी इसको खरीद सकते हैं आप बात करते है 6000 से लेके 7000 तो इसमें आपको एक ही model मिलेगा उसका नाम है OBSDT51 तो यह आपको यह 100W का है दो मतलब टाव speaker है तो इसकी जो यह भी काफी अच्छा है model फिलाल इसकी price है 6908 उनके लिए यह बहुत अच्छा है जिनको अच्छा bass भी पसंद है vocals भी पसंद है मगर यहां पे मैं कहूंगा अगर आप थोड़ा सा ज्यादा खर्चा कर सकते हैं तो आप इसकी जो पुराना model है मतलब बहुत ही low volume पे आप उसकी मजा ले सकते हैं मैंने मतलब मुझे तो इन दोनों में से always dt2605 का जो bass है उसकी जो punch है वो बहतर लगा मैं यह नहीं कहूंगा कि dt51 बुरा है मतलब उतना फरक नहीं पड़ेगा अगर आप दोनों को side by side नहीं सुनेंगे तो आपको उतना पता नह नहीं चलेगा आपको dt51 बहुत बढ़िया लगेगा क्योंकि वहाँ पे भी आपको बहुत ही पंची बेस बहुत ही अच्छा vocals आपको मिल जाता है मगर कहीं नहीं कहीं old is gold कहा जाता है तो मैं कहूंगा हां बिलकुल dt2605 बहुत ही अच्छा एक model है तो यह अभी आपको मिल 7,544 हलाकि 7,000 की उपर आते हैं तो आपको शायद 500 से 600 रुपे extra लगाना होगा अगर आप dt51 खरीदने की सोच रहे हैं तो उससे आप 600 रुपे extra खर्चा कर दिये लग भग तो आपको यह मिल जाएगा अगर बहुत tight budget है definitely आप जा सकते हैं dt51 वो भी बहुत ही अच्छा है न और सारे product जो है बहुत ही अच्छे sound produce करते हैं आपको निरा सा नहीं होगा thank you for watching this video please subscribe कर लिजे चैनल को सारे जो product की जो purchase link है वो आपको video description में मिल जाएंगे वहां से please purchase कीजिएगा तो उससे थोड़ा सा मुझे help होगा इस channel को help होगा और उसके लिए और मुझे भी थोड़ा